Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं एक और बर्निंग टॉपिक पे एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं judicial overreach की। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपको हमारे पिछले वीडियोस में और Administrative Law की प्लेलिस्ट में मिलेगा एक वीडियो जिसमें हमने बात करी है judicial activism के बारे में, और उसी से रिलेटेड आज का हमारा वीडियो होने वाला है judicial overreach. ये एक साइड है जुडिशरी का जिसमें हम बात करते हैं judicial activism, यानी कि जुडिशरी की तारीफ करी जाती है कि जुडिशरी ने आगे बढ़ के कोई काम किया, और उसी का एक दूसरा फेस है judicial overreach, जहां पे जुडिशरी ने एक्टिवली काम तो किया लेकिन उसकी तारीफ नहीं, उसका सिर्फ क्रिटिसिज्म हुआ कि उसने ये जो काम किया वो उसके एम्बिट की पावर में नहीं आता था, यानी कि उसके पावर या उसके स्कोप में नहीं था ये काम करना, उसने अपनी हद से आगे बढ़ के ये काम किया और जो कि हमारे डेमोक्रेसी के लिए गलत है। अब judicial overreach एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में अलग-अलग लोगों की अलग-अलग ओपिनियंस है। हो सकता है हम जो इस वीडियो में पढ़ें, हम जो इस वीडियो में समझें, वो हमारी ओपिनियन में judicial overreach हो, लेकिन जुडिशरी की नजर में वो judicial overreach ना हो, और इसीलिए ये बहुत ही ज्यादा एक डिबेटेबल और बहुत ही ज्यादा बर्निंग टॉपिक है। आजकल के समय में हम ऐसा देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के कुछ ऐसे ऑर्डर्स आते हैं जिसको one side of the population कहती है कि एक judicial overreach है और दूसरी साइड ऑफ पॉपुलेशन उसको कॉम्प्लीमेंट करती है और उसकी तारीफ करती है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम एज अ कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करेंगे कि ये judicial overreach है क्या, ये टॉपिक आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि Administrative Law का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और उसके साथ ही साथ as a law student, as a responsible citizen of this country आपको इस टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि ये टर्म ऐसा है जो आमतौर पे आप न्यूज में सुनते होंगे या आर्टिकल्स में पढ़ते होंगे या बड़े-बड़े लीगल जूरिस्ट के अगर स्टेटमेंट्स को सुनते होंगे या उनकी स्पीचेस को सुनते होंगे या उनके आर्टिकल्स को पढ़ते होंगे तो वहां भी आपको ये शब्द बहुत ज्यादा सुनने में आया होगा। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में judicial overreach पूरा का पूरा खत्म, पढ़ के उसको खत्म कर देंगे। उसके साथ ही साथ इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे दो चार Case Studies की judicial act, judicial overreach actual में कब किया गया इससे पहले। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात हो रही है judicial overreach की, यानी कि सर जुडिशरी कब अपनी हद से आगे बढ़ के कुछ काम किया। अब इसको शुरू कर लेने से पहले एक शब्द जिसको जान लेना बहुत जरूरी है वो है एक्टिविज्म। किसका? Judicial activism. Judicial activism जो हमने इससे पिछला वीडियो बनाया था उसके बारे में डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा अगर आप उसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो। अभी आपको एक ब्रीफ आइडिया देने के लिए मैं बताऊं तो judicial activism क्या है। judicial activism और कुछ भी नहीं, जब जुडिशरी अपनी हद से आगे बढ़ के, यानी कि आइडियली जो उसका काम है लॉ को इंटरप्रेट करना और लॉ के हिसाब से सजा देना, उससे एक स्टेप आगे बढ़ के सोसाइटी के वेलफेयर के लिए कुछ काम करता है। जैसे कि कोविड के टाइम हमने देखा कि उसने सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेके कुछ इंपॉर्टेंट डायरेक्शंस, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए रिलीज किए कि आपको ये काम करने हैं और ये काम नहीं करने हैं। वो हो गया judicial activism. अब judicial overreach क्या है वो हम आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं और यहीं से आपका डाउट क्लियर करना शुरू कर देंगे। तो जैसा कि हम अपने हर वीडियो में करते हैं, शुरुआत होगी स्क्रैच से और समझने की कोशिश करेंगे स्क्रैच से। सबसे पहले क्या देखना है हमें, judicial overreach refers to a situation when courts go Beyond their intended limits. Beyond their intended limits का मतलब और कुछ भी नहीं, सिर्फ इतना है कि जो उनकी इंटेंडेड लिमिट है, यानी कि जो लॉ से डिराइव्ड है कि उनका काम है, जो लॉ बना दिया है लेजिस्लेचर ने, उस लॉ का इंप्लीमेंटेशन अगर सही तरीके से नहीं होगा तो उसकी कानूनी कार्रवाई जुडिशरी को करनी है। उस लिमिट से आगे बढ़ के जब जुडिशरी कोई काम करती है, जैसे एग्जांपल के लिए मैं बताऊं तो अगर उसको सीआरपीसी में कोई सजा देनी है, उस सजा को देने के साथ साथ उसने ये भी डिक्लेयर कर दिया कि पार्लियामेंट ने ये जो सजा का प्रोविजन बनाया है ये गलत है और आज से मैं एक नई सजा का क्लॉज बना रहा हूं, ये सजा आपसे इस सेक्शन में इंप्लीकेबल होगी, ये शायद judicial overreach के एम्बिट में आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं। Judiciary seems to have overstepped in its mandate. Overstep का मतलब क्या होता है? आपको जो कदम बढ़ाने थे आपने ओवरस्टेप कर दिया, जैसे कि क्रिकेट में कहा जाता है ओवरस्टेप कर देते हैं तो नो बॉल हो जाती है, बस ये उसी नो बॉल के बारे में चर्चा है। यानी जुडिशरी के आइडियली जो उसको स्टेप लेने थे उससे एक कदम आगे बढ़ गई, अपने काम से ज्यादा ही काम कर दिया जुडिशरी ने। अब एज अ कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करते हैं कि judicial overreach है क्या। Judicial overreach happens when the courts become very active in shaping public policy. अब आप बोलेंगे सर इसमें तकलीफ क्या है, कोर्ट अगर पब्लिक पॉलिसी को शेप करने की कोशिश कर रही है तो इस, इस बात में प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि पब्लिक पॉलिसी बनाने का काम है लेजिस्लेचर का और एग्जीक्यूटिव का काम है उसको शेप, उसको एग्जीक्यूट करने का, यानी कि उसको इंप्लीमेंट करने का। अब इस केस में अगर जुडिशरी ये काम करेगी तो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव क्या करेगा? इसका मतलब अगर जुडिशरी ये काम कर रही है, चाहे वो किसी भी सिचुएशन में कर रही हो, वो काम किसी और का था सेपरेशन ऑफ पावर के तहत, और इसीलिए judicial overreach गलत हो जाता है। अब अगर इस स्लाइड को समरी करके हम कोशिश करें समझने की कि judicial overreach से हमने क्या समझा, तो हमने सिर्फ इतना समझा कि जुडिशरी का जो आइडियली काम है, जो कि है लॉज जो लेजिस्लेचर ने बनाए हैं, जब उनका इंप्लीमेंटेशन सही तरीके से ना हो तो उसके प्रोसीजर, जो लॉ का ऑलरेडी प्रोसीजर है उसके तहत लोगों को सजा देना या लॉ का इंप्लीकेट कराना सोसाइटी में। अगर इसको बढ़ के वो कभी लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव का फंक्शन परफॉर्म करने लग जाए, माइनर लॉज और पॉलिसीज फॉर्म करने लग जाए, लोगों को ये बताने लग जाए कि ये सही है या गलत है, या लेजिस्लेचर ने जो लॉ बनाया उसको नल डिक्लेयर करने लग जाए, उसको आपका नलीफाई करने लग जाए, तो ये judicial overreach के अंडर में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं और कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। Judicial overreach is undesirable in a democracy as it breaches the separation of power. Separation of power से हम क्या समझते हैं? हमारी डेमोक्रेसी में सेपरेशन ऑफ पावर है तीन पार्ट में, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। तीनों के अपने रोल्स हैं, तीनों के अपने काम हैं। अगर जुडिशरी इन दोनों के काम करने लग जाएगी, यानी कि अगर जुडिशरी किसी भी फॉर्म में किसी भी केस के तहत अगर एक छोटे मोटे लॉ भी बनाने लग गई या छोटे मोटे एक्ट बोल के कि ये लॉ आज से इस एक्ट में एप्लीकेबल होगा, तो वो क्या हुआ, उन्होंने लेजिस्लेचर का काम किया और ये judicial overreach के अंडर में आ जाएगा। और ये चीज क्या है, थ्रेट टू डेमोक्रेसी है, ये अनडिजायरेबल है, क्योंकि अगर कोई भी एक पार्टी, यानी कि अगर लेजिस्लेचर भी जुडिशरी का काम करने लग जाए तो वो भी गलत होगा, इसी तरह अगर जुडिशरी लेजिस्लेचर का काम कर रही है तो वो भी गलत होगा। और यहीं से जन्म होता है इस कॉन्सेप्ट का जिसका नाम है judicial overreach. ठीक है sir. In view of this criticism, the judiciary has argued that it has only stepped with the when the legislature or the executive has failed in its own functions. और जुडिशरी इसमें क्या कंटेंट करती है कि वो judicial overreach नहीं है। असल में ये पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि जब एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर अपना काम करने से फेल हो जाते हैं या वो कोई ऐसा काम करते हैं जब वो एथिकली और मोरली बहुत गलत है, तब जुडिशरी को वो काम करने की जरूरत पड़ती है और तब वो जुडिशरी काम करती है। खैर, आगे बढ़ते हैं और जरा देखते हैं इफेक्ट्स को। इफेक्ट किस चीज के कि जब जब judicial overreach होगा, यानी कि जब जब जुडिशरी अपने हद से आगे बढ़ के कोई काम करेगी, अपनी एम्बिट की पावर से ज्यादा को परफॉर्म करेगी, तब उसके इफेक्ट्स क्या पड़ते हैं उसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो क्या है, एक थ्रेट है सर। थ्रेट किस पे है? Doctrine of separation of power पे, यानी कि सेपरेशन ऑफ पावर का जो डॉक्ट्रिन जो कि कहता है कि तीनों अंग जो है हमारी डेमोक्रेसी के, तीनों के अलग अलग फंक्शन है, उस पर एक सीधा थ्रेट है कि एक पार्टी दूसरे पार्टी के पावर्स को परफॉर्म करने की कोशिश कर रही है, जो कि हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज्यादा खतरे वाली बात है। दूसरा क्या है, knowledge is required. Knowledge is required का मतलब क्या है भाई, जुडिशरी में जो इंसान जुडिशरी का मेंबर है वो कौन है? वो वो इंसान है जिसने एलएलबी की डिग्री हासिल करी है, हो सकता है उसने एलएलएम किया हो, सकता है एक दो डिग्री और हो। लेजिस्लेचर की सबसे खूबसूरत बात क्या है कि वहां पे 500 से ज्यादा मेंबर्स बैठे हुए हैं पार्लियामेंट में जो हमारे लिए लॉ बनाते हैं। दो हाउसेस में वो बिल पास होता है, प्रेसिडेंट की एसेंट मिलती है, उसके बाद वो लेजिस्लेचर बन के तैयार होता है। उसमें मल्टीपल डायमेंशन के लोग, यानी कि अलग अलग बैकग्राउंड से, हो सकता है कोई साइंस फील्ड से हो, हो सकता है कोई हिंदी फील्ड से हो, हो सकता है कोई ट्राइबल एरिया से आता हो, हो सकता है कोई बहुत ही मॉडर्न एरिया से आता हो, कोई अब्रॉड रिटर्न होगा, और इन सब लोगों की नॉलेज मिलकर जब एक लॉ बनता है उसको जुडिशरी के लॉ से रिप्लेस नहीं किया जा सकता, या जुडिशरी का शायद इतना एम्बिट ही ना हो उसकी पावर का जो जज वहां बैठे हुए हैं कि वो प्रिडिक्ट कर पाए कि ये सही है कि गलत, क्योंकि वहां पे ज्यादा और, और भी ज्यादा मल्टी डायमेंशनल लोगों की एक्सपर्ट ओपिनियन मिली है। इसीलिए क्या है, ये नॉलेज जो रिक्वायर्ड है वो जुडिशरी के पास नहीं है और इसलिए जुडिशरी का इस मामले में इंटरफेयर करना भी गलत होगा। उसके साथ ही साथ ये क्या करता है, फेथ ऑफ द पब्लिक को लूज करता है, यानी कि जब लोगों को लगेगा कि हमने जिनको इलेक्ट करके कहां भेजा पार्लियामेंट में और वो जो हमारे लिए लॉ बना रहे हैं उनका लॉ बनता नहीं है कि जुडिशरी क्या करती है उसको ओवर पावर कर देती है या उसको नल कर देती है या उसमें अपना अमेंडमेंट करके कुछ और जोड़ रही है, तो उस केस में क्या होगा, या जुडिशरी उनकी जगह वो जुडिशरी हमारे लिए लॉ बना रही है तो उनका भरोसा टूटेगा डेमोक्रेसी से, जो हमारी डेमोक्रेसी के लिए बिल्कुल भी हेल्दी बात नहीं है। इंडिया एक ब्यूटीफुल कंट्री सिर्फ इसलिए नहीं है क्योंकि वहां पे बहुत सारी नेचुरल ब्यूटी है, इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे सबके पास समान अधिकार है, सारी चीजें जो हमारी डेमोक्रेसी है बहुत स्मूथ तरीके से रन करती है और इसीलिए इंडिया को ग्रेटेस्ट डेमोक्रेसी भी कहा जाता है इस दुनिया का। चलिए अब जरा कुछ केस स्टडीज देखते हैं कि judicial overreach है क्या, उसको एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं, आप तुरंत समझ जाएंगे। अब देखिए judicial overreach का एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है इलाहाबाद हाईकोर्ट का। इलाहाबाद हाईकोर्ट का एक ऑर्डर आया कब, 2015 में। इसमें उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि जो चिल्ड्रन यानी कि जो बच्चे हैं किनके, पब्लिक फंक्शनरीज एंड ब्यूरोक्रेट्स, यानी कि जो आईएएस आईपीएस जो आपके डिस्ट्रिक्ट में काम करते हैं ना, इनके जो बच्चे हैं, इनके बच्चे अब से केवल कहां पढ़ेंगे, उत्तर प्रदेश में केवल सरकारी स्कूल में, यानी कि ये अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में नहीं पढ़ा सकते 2015 में। अब कोई केस हुआ होगा, कुछ हुआ होगा, तो उसमें जुडिशरी को लगा कि नहीं, जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं इनके बच्चे अब सरकारी दफ्तर, सरकारी स्कूलों में ही पढ़ने चाहिए। अब ये बात कितनी गलत है। अभी हो सकता है आपको सुन के सही लगे कि हाँ ठीक है, वो तो इतना पैसा कमाते हैं, उनको सरकारी स्कूल में पढ़ाओगे तब सरकारी स्कूलों का क्वालिटी अपलिफ्ट होगा, लेकिन ये गलत है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, right to life and personal liberty के हिसाब से भी गलत है। और अगर ये सही है भी तो जुडिशरी का ये काम नहीं है कि वो लॉ बना के बताए कि ये पर्सन अब यहाँ पे पढ़ेगा, ये पर्सन यहाँ पे नहीं पढ़ेगा। ये खुद कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को और उसके साथ ही साथ सेपरेशन ऑफ पावर को, और इसीलिए ये चीज गलत है और इसको judicial overreach का एक बहुत।
कल्ट एग्जाम्पल माना जाता है। ठीक है, proactive censorship in case of Jolly LLB 2। अब सर जॉली एलएलबी 2 मूवी तो सबने देखी है, जिसमें वो जज साहब रहते हैं, बहुत मजाक मस्ती करते हैं, कोर्ट में हंसमुख होते हैं। एक बड़ा फनी डायलॉग इसमें वो ईयरफोन लगा के आते हैं, उनकी बेटी की शादी होती है और कॉरिडोर में डांस करते हुए वो जज की तरफ, अपने चैम्बर की तरफ जाते हैं। ये सब चीजें दिखा के क्या हुआ, ये सब चीजें दिखाने के बाद ये हुआ कि चीजें कोर्ट को लेके लोगों का परसेप्शन बदलने लगा, लोग बहुत हल्के में लेने लगे कोर्ट को। ऐसा किसको लगा? न्यायालय को लगा, कोर्ट को लगा। और उसके बेस पे क्या किया गया, हाई कोर्ट में एक याचिका दायर हुई। हाई कोर्ट ने क्या किया, सेंसर बोर्ड को यह बोला कि आप कुछ सीन्स में कट लगवाइए। उस हाई कोर्ट ने अपने इंस्ट्रक्शंस पे कुछ सीन पे कट लगवाया, कुछ सीनों को ब्लॉक करवाया। और ये चीज भी judicial overreach के अंडर आई, क्योंकि जस्ट बिकॉज वो जुडिशरी का पार्ट था इसका मतलब ये नहीं है, क्योंकि कहीं भी सेंसरशिप एक्ट में ये नहीं लिखा हुआ है कि जो कोर्ट्स हैं वो क्या कर सकती हैं, कट लगवा सकती हैं। इसके लिए अलग अथॉरिटी है, उनको जो सही लगा उन्होंने किया। अब उस चीज को आप बाद में चैलेंज कर लेते, लेकिन कोर्ट का ये काम नहीं था कि वो कट्स लगवाए, और इस केस में कोर्ट ने कट्स लगवाया, इसीलिए किसका एग्जाम्पल हो गया, judicial overreach का। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। बैन ऑफ फायर क्रैकर्स। अब हर दिवाली, अभी अभी दिवाली बीती, आपको पता है, हर दिवाली में क्या कर रखा था, बैन ऑफ फायर क्रैकर्स कर रखा है। अब ये बात सही है कि बैन ऑफ फायर क्रैकर्स हुआ, उनके पास पिटीशन फाइल हुई, लेकिन आइडियली ये काम किसका है, लेजिस्लेचर का। अगर पार्लियामेंट कोई लॉ बनाए कि इन इन दिनों पे जो इतना ज्यादा हैवी यूसेज देखा जाता है पॉल्यूशन का फायर क्रैकर्स की वजह से, इसलिए हम इन इन दिन फायर क्रैकर्स को बैन कर रहे हैं या केवल ग्रीन फायर क्रैकर्स ही एप्लीकेबल होंगे, तो बात सही थी, ये काम लेजिस्लेचर का था। लेकिन यहाँ पे जुडिशरी इंटरफेयर करी और उन्होंने बोला कि नहीं, अब से फायर क्रैकर बैन रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट हर दिवाली से पहले आ जाता है और इसको भी बहुत लोग मानते हैं क्या एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल judicial overreach का, कि वो अपनी हद से आगे बढ़ के उन्होंने कोई काम किया। ठीक है, एनजेएसी का बिल, ये सभी लॉ स्टूडेंट्स को जानते होंगे, नाइनटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसने एनजेएसी को लेके आया था, यानी कि जजेस को अगर आसान भाषा में बताऊं तो जजेस के अपॉइंटमेंट के लिए बिल था, उसको क्या किया गया, जस्टिस खेर साहब की जो फाइव जज की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी उन्होंने क्या किया, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया और जो कलीजियम सिस्टम था वो वापस आ गया और कलीजियम सिस्टम से अब रिकमेंडेशंस होने लग गए। ये भी एक इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल। और आखिरी में हम देखेंगे import imposition of patriotism. Case का नाम क्या है, Shyam Narayan Chouksey versus Union of India. इस केस में क्या हुआ था, ये जो आप मूवी थिएटर्स में जाते थे और नेशनल एंथम बजता था और खड़ा होता था, इसके लिए आप लोगों को खड़े होना पड़ता था। इसके लिए एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, उस सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में ऐसा आदेश आया था कि सभी जो मूवी थिएटर्स हैं वहां पे पेट्रियाटिज्म के लिए नेशनल एंथम बजेगा और सभी लोगों को राइज करना होगा उसके लिए। और यही जो थी चीज थी इसको एड्रेस किया गया एज अ judicial overreach, क्योंकि ये काम फिर से किसका था, लेजिस्लेचर का था, कि लेजिस्लेचर अगर ऐसा लॉ बनाता तो वो चीज जायज होती, लेकिन जजशिप के पास ये पावर नहीं है, कोर्ट्स के पास ये पावर नहीं है कि वो हमारे लिए लॉज बनाए और बताएं कि पावर ये सिटीजन को काम करना है। ऑल्दो कॉन्स्टिट्यूशन में उनके पास ऐसे राइट्स हैं, लेकिन वो आइडियली सही नहीं है क्योंकि वो चैलेंज करता है सेपरेशन ऑफ पावर को। और यही चीज यहां पे लिखी हुई है। ये extended the scope of law. This decision was seen as an instance of judicial overreach as it extended the scope of the law. Extended the scope of the law मतलब लॉ कहता है कि लेजिस्लेचर पावर बनाएगा, और यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया क्योंकि जुडिशरी जो है वो क्या कर रही थी, लॉ को फॉर्म कर रही थी। ये हमारे पास कुछ एग्जाम्पल थे किस चीज के, judicial overreach के, एंड आई होप आपका कॉन्सेप्ट judicial overreach का यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ ऐसे और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रह सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best and have a very good day. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।